जान जाओगे और आज प्रकर के साथ बैटने का जो हमारा में मकसद है वो में मकसद यही है कि हम लोग जो है वो बात कर पाएं confidence के उपर जो के इस समय काफी लोगों का shattered होगा just because के भी exams हुए है और बहुत सारी results वगएर आएं उसके चक्कर में और in general भी life में मुझे लगता है कि कभी-कभी भाई confidence की जो है वो वाट लगी रहती है तो मैंने सोचा कि प्रकर से बढ़िया व्यक्ति इस समय कोई नहीं मिलेगा जो हमारे young students को motivate करे और वापे सुनका खोया confidence जो है वो जगा है सो प्रकर जब पहली बार आप सुनते होगे confidence क्या आता है क्या आता है माइंड में सर एक तो just to check क्योंकि मैं YouTube साइड में लगा रखा है उस पर मैं नहीं आ रहा हूँ सरफ आप ही आ रहे हो एक बार चेक कर लोगा सर बताओं मैं confidence I am very bullish on confidence मेरे को लगता है confidence is quite literally something जिसको हम बिलकुल भी ignore करके ये ऐसी skill ये ऐसा element नहीं है मेरी success का जिसको मैं बाहर छोड़ सकूँ मैं बहुत frankly बता रहा हूँ मतलब confidence एक ना amplifier है अगर आपका skill level 100 में से 70 है और अगर आपका confidence level 20 है तो आपका 70 का output 30 या 40 निकलेगा ले देके वहीं अगर आपका skill level 70 है और आपका confidence level 100 है तो आपका output निकलेगा 150 क्या बात है क्योंकि life linear नहीं है ऐसा नहीं है मेरी skill इतनी है मैं उतना perform करूँगा मिरको अपनी skill पर भरोसा कितना है वो बहुत हद तक determine करता है कि मेरी performance कैसी होगी तो हाँ बोलो आप सर कुछ कहने बाए इस पे मैं चाहरा था कुछ example अगर आप देना चाहो बिलकुल skill से connect करते हुए सर बहुत simple example है यहाँ पर कितने लोग चैट में ऐसे हैं जिन्होंने अभी paper दी है या कोई paper recent memory में चैट में पर दी है चैट में हाँ लिखके बता दो मिरको ताकि मिरको पता रहा है पहले paper देने जाता है पहले paper में थोड़ा बहुत ना मतलब steady सा होता है कि ठीक है मैं करा हूँगा पहले paper खराब हो गया अब सारे paper खराब हो गया अब सारे paper खराब हो जाते है इस वेरी कॉमन इस वेरी कॉमन प्रैक्टिस न सीए स्टुडेंट्स जो बात आपने बोली पहले पर देके आएंगे और पहले पर में सिक्स्टी से उपर नंबर आ जाएंगे पास हो जाएंगे लेकिन उसके विएसे जो तीन पेपर वो सफर कर जाते हैं क्योंकि उस ताइम confidence डग मगा गया confidence is my ability to understand how well I will do in the situation so if I think I will not do well in the situation मैं बंती बनाती बात बिगाडा हूँगा मैं बंती बनाती बात बिगाडा हूँगा आप इसको इस तरीके से लेलो suppose आप किसी random इंसान से मिलना चाहते हो right आप suppose लोग question पूछना चाहते हैं आपकी class में right आपने तो hall में class ली है सर इंसान में confidence नहीं है right वो सवाल पूछने की कोशिश करता है उसको पता है सवाल क्या है but confidence नहीं है सवाल बोलते बोलते गड़बडा जाता है फिर उससे और confidence कम हो जाता है फिर वो next time सवाल पूछता ही नहीं फिर उसका doubt clear होता ही नहीं अब ये चक्का चल गया एक cycle चल गई जिससे एक level पे आपकी performance धीमे धीमे skill की वज़े से नहीं आपकी assessment of your skill की वज़े से नीचे किरती चली गई और वो situation किसके लिए अच्छी है मैं एक मिट पंखा चलागा हूँ इतने गाईस जो लोग भी YouTube में live देख रहे हैं and they want to join us on Zoom वीडियो के नीचे description में एक link है वहाँ पे आगे मैं join कर सकते हैं और Zoom की chat on है अगर आप कुछ बात करना चाहें तो last में आप सबको मौका मिलेगा हम लोग प्रकर से जो है one on one एक questions भी पूछने की कोशिश करेंगे तो प्रकर जो बात आपने बदाई ना कि आपने बड़ी अच्छी बात बोली कि it's not my skill it's the assessment of my skill जिसकी वेसे मैं fail होगे और I think नहीं पर confidence का बहुत बड़ा रोल था कि मैं अपने skill को जो है कैसे assess करता हूँ अब अब मुझे एक बात बात हो प्रकर confidence टूट चुका है भाई दो बार फेल होगे तीन बार फेल होगे है और अच्छे अच्छों का टूटता है अच्छे अच्छों का टूटता है तो उसको rebind कैसे किया है सर आपकी आवास तोड़ी ट्रेल आफ हो गई मेरी आवास आ रही है ना हाब बिलकुल आ रही है my question is कि कैसे उसको सर पता है बहुत ना एक एक बहुती interesting psychological effect के बारे मैं आपको बताता हूँ आज में उसको कहते है recency bias सुन लो सब लोग recency bias और recency bias का funda क्या है जो कल हुआ था ना वो एक साल पुरानी चीज़ से ज़्यादा valuable है हमारे दिमाग में अगर कल तुम fail हुए थे तुम चाहे एक साल पहले pass हुए हो तुम वो बराबर नहीं समझोगे कल का failure बड़ा है एक साल पुराने pass से इस बात को ध्यान से समझना जो तुमारा नजदीकी evidence है कल परसों जो अभी-भी हुआ है recently हुआ है उसको तुम ज़ादा value देते हो than जो चीज बहुत पहले हुई है अब इस process को लेके हम confidence hack करते है बहुत simple तरीके से मेरे रोज के काम क्या है मैंने अपने आपको बोला है सुबह साथ बज़े उटना है मैंने अपने आपको बोला है छे घंटे पढ़ाई करनी है मैंने अपने आपको बोला है रूम की सफाई करनी है मैंने अपने आपको बोला है शाम को exercise करनी है मैंने अपने आपको बोला है धंक से खाना खाना है मैंने अपने आपको बोला है फलाना फलाना पदार्त consume नहीं करने जो भी होते हैं अब तुमने ये एक, दो, तीन, चार, पाँच पॉंट जो तुमहारे रोस के काम में है वो ढंग से करने चालू कर दिये जो तुमहारा आज का evidence है, जो कल का evidence है जो नस्धी की evidence है उसकी value जाद है धीमे धीमे करके वो ही चीज़े तुमहारे confidence में add करने लगेंगी, simple बात see the simple बात, if you win all your near games, जो तुम्हारे आसपास चल रहे है, proximate games you automatically start boosting your confidence तो मैं लोगों से कहता हूँ कि मैं समझ रहा हूँ कि तुमने अपने confidence को CA exam में या फलाने exam में pass या fail होने पे दबा के रखा हुआ है उस पे stake करा हुआ है तुमने, कि मैं pass होँगा तो confident होँगा, fail होँगा, तो confident नहीं होँगा पर उसके अलावा भी तुम्हारी जिंदगी 50 direction में जा रही है अगर तुमसे मैं एक trade-off बोलूँ कि तुम CA बन जाओ पर diabetic हो जाओ तुम एक बार के लिए तो सोचोगे न, कुछ लोग हाँ भी बोल देंगे पर एक बार के लिए तो सोचोगे न, कि CA की degree मिल गई पर 40 साल insulin के short भी लेने अब तुमारी health भी एक game है और अगर तुम अपनी health की game में जीतने लगोगे न, तो तुमारी पढ़ाई की game में भी confidence increase होगा या बात है वो same चीज अगर आप overall अपना ध्यान रखना शुरू करतोगे न, जो सरीक simple सी बात नहीं होती है अगर आप अच्छे कपड़े पहनों आप confident feel करते हो कोई यही बात है न, मैं अपना ध्यान रख रहा हूँ automatically मेरा mind respond कर रहा है इस बात से कि यार तुम कुछ कर सकते हो एक level पे तो बात यह हो गई दूसरे level पे ध्यान से देखो कि तुमने confidence या non-confidence किस particular activity पे load कर रखा है क्या चीज होने पे, क्या trigger होने पे तुम्हे confidence मिलेगा और क्या trigger होने पे तुम्हे confidence नहीं मिलेगा ध्यान से देखो इस चीज को क्योंकि मैं तो हमेशा कहता हूँ जो जिस चीज के pass या fail होने में मेरी skill के अलाबा एक external circumstance है वहाँ से confidence बोरो करके क्या फाइदा example ले लो वो देखा है सर जो एक जो दिखाते हैं फिल्मों में जब कोई casino जाता है एक roulette होता है जिसमें को चक्के पे खूमती है वो ball फैंकते हैं और वो ball तुम्हारे number पे land करकी तो तुम्हें pay off मिल जाता है और मैं कितना भी mathematical अकलमन्द आदमी हूँ मिरे पस ball की speed है मिरे पस चक्के की speed है मिरे पस सारे उसकी positions है मैं mathematically calculate कर लो बट उसमें एक element है लगका मैं कुछ भी उस पे strategy यूज़ कर लो टई strategy भी आती हैं उसकी black पे लगा लो red पे लगा लो ये कर लो वो कर लो मैं कभी उसको 100% assess नहीं कर पाऊँगा in fact मैं बोलूँगा 40% मैं 20% भी assess नहीं कर पाऊँगा मैं चलो एक बार के लिए मान लेता हूँ 60% assess कर लेते हो तुम अगर तुमारे पर 60% assessment का वो है न ratio कि तुम 60% सही बता देते हो भी 40% luck का factor है अब अगर मैं वहां से confidence बोरो करने लगूँ तो क्या होगा खतम zero मैं रातो रात बरबाद हो जाओगा क्योंकि एक बार सही आएगा मेरे को लगेगा confidence yes मैं ही कर सकता हूँ अगली चार बार हार जाओगा बरबाद खतम bye bye tata that is a bad place to borrow confidence from because you don't have any control over it confidence क्या है तुमारा assessment of your skill वहाँ पर तुमारा skill ही क्या है दोस्त इसको तुम assess करोगे right likewise जब तुम अपनी confidence CA exam में pass होने पे load करते हो कि मैं pass होँगा तो मैं confident feel करोँगा उसमें कितना हाथ तुमारा है और कितना हाथ circumstance का है कोई भी percentage मान लो उसका एक alternative मैं तुमें देता हूँ मैं कितना अच्छा CA बनूँगा जब भी बनूँगा चाहे एक साल में चाहे तीन साल में चाहे पांच साल में क्योंकि मेरे concepts इतने clear है मैं मेहनत इतनी कर सकता हूँ मेरा vision इतना clear है मैं इन चीजों को इस तरीके से operate कर सकता हूँ और मेरे पास ये skill set है और मेरे पास ये contacts है और ये networks है उस चीज़ पर base कर लो अब तुम 2017 में सिये नहीं बने 2022 में बन गए 2022 में नहीं बने 2027 में बन गए पर जब बने confidence ये बने और अपनी उन सारी चीजों पर काम करते रहे जो जिस दिन मेरे को लोग certificate of practice दे देंगे जिस दिन मेरे को final का pass का mark sheet मिल जाएगी उस दिन काम आ जाएगी तो why not base your confidence on something that is in your control ये तो खुद को मारने वाली बात हुई न कि हम खुदी को मार रहे है कोई और इंसान जिसको तुम्हारी परवा भी नहीं है जिसको तुम्हें पता भी नहीं है तुम कौन हो उसके पास तुम्हारा roll number भी शायद नहीं पहुंचता है तो उसके पास वक्त नहीं है कितनी बार हम ये देख चुके है किस तरीके से checking हो जाती है उसके पास decision है कि तुम अपनी जिंदगी कैसे जी होगे इससे जादा बकवास बात क्या हो सकती है चलो मैं कह रहा हूँ exam का तो उसी के पास जाएगा structural बात है तुम खुद अपना paper थोड़ी check करोगे बट अपना confidence तो तुम खुद check करोगे ना उसका क्यों उसको थमा के दे रहे हो हाथ में यार कि तू बता दे मैं कितना confident हूँ कल से राइट क्या बात है प्रकर एक और बार जो ये जो हमने एक बार last time बीज बारे में कुछ-कुछ बात कर रहे थे और हम बात कर रहे थे कुछ लोग होते जो 11 बार में कर लेते हैं बारा बार में क्रैक कर लेते हैं फाइनल और फिर मतलब वह लेजेंड बन जाते हैं कि भाई उसमें 11 बार में क्रैक करी मैं कहरा हूँ ठीक है ले लो inspiration तुम 11 बार दे दो 12 बार दे दो बट C.A. खतम करते ही तो तुमारी जिंदगी बन नहीं गई ना वहाँ तो जिंदगी शुरू हुई है अब तुम या तो उस लेवल के C.A. बनोगे जो राकेश जुन जुन वाला है कहानी तो वहाँ शुरू हुई है जब तुम C.A. बन गए उसके बाद या तो तुमारी नौकली लगेगी PwC, KPMG, GT, इन कंपनीज में या तुमारी नौकली लगेगी कहीं नहीं भाई साड़क पर बैठे हैं कहीं placement नहीं हुई कहानी तो तब शुरू होनी है न वहाँ पे तुमारा real test of skill है तो why not work on that aspect पास तो हो जाओगे, तुम 11 बार में हो जाओगे ना पास 12 बार में ले लो time why not load yourself heavily on that कि चलो ठीक है, तब तक हम उस चीज़ की तैयारी करते है एक दिन जैसे ही हमें दुनिया बोलीगी ना भाग सकते हो क्योंकि तुमने रस्ता चूज किया है उस दिन इतनी speed से भागे है को पकड़ नहीं पाएगा बहुत बढ़ी है तो start with मेरे पास कुछ questions है लेकि मेरे पास एक जो है बड़ा important observation भी है पता है सारी बात है जो आब अदा रहे हो यह stock market से इतना जादा रिलेट करते है जो अपने word उसके है recency bias तो recency bias stock market पे इतना जादा चलता है कि लोग एक share को बढ़ता हुआ देखते है न recency bias nice आ जाती है उनके मन में बहुत सही बात आपने बोली अब एक जो बात आपने बोली ने प्रकर हो मुझे बहुत सही लगा और वो I think उस पर हम थोड़ा और हम discussion करते हैं ताकि लोगों तक में पहुचा आपाए बात को कि how to build your confidence आपने एक बात बोली थी कि अपने pass वाले games जीतना शुरू करो अपने pass वाले games जीतना शुरू करो इस पर मैं यह बोलना चाहूँगा अपने सारे students को कि भाई देखो बात है यह pass वाले games क्या होते हैं पास वाले games बोले तो जैसे प्रकर ने बताया सुबह समय पे उठना शुरू करो प्लान करना शुरू करो जितना चोटे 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 चीज़ों कर अगर आप जीतेंगे तो आपका बड़ा confidence जाए हो over a period of time बन जाएगा जो self control और discipline वाले aspect होते हैं इनका straight correlation होता है confidence है आपने देखा athletes कितने confident होते हैं क्यों क्योंकि उनको पता है वो अगर बोलूँगा न मैं खुद को 6 दिन भूका रहना है मैं 6 दिन भूका रह सकता हूं उस आदमी को अपनी skill पे इतना भरोसा है कि मैं अपने आपको भूका रäsक्ता हूं भूका रकना बहुत बड़ी बात होती है 6 दिन दूसरे दिन पागल होना शुरू हो जाता है मैंने किये तीन-तीन चार्चर दिन फास्ट तो एक एथलीट को ये मालूम है कि मेरे पे अपना इतना कंट्रोल है कि किसी के पास नहीं है और अगर आपको एथलीट का confidence देखना है न तो गो टू संबड़ी लाइक महमद अली या आपका मतलब वो मैं तो fighters का लेता हूँ fighters क्या बोलेंगे इसको मैं तोड़ दूँगा कुछ नहीं पता है तोड़ेगा की तूटेगा बट बंदे का confidence देखो किस level पर operate कर रहा है कि मैं नहीं छोड़ूँगा इसे आ जानदा उसको क्यों क्योंकि बंदे को पता है डेली निप्टाने शुरू कर दो धीमे धीमे करके confidence बनना शुरू हो जाएगा दूसरा ये है कि तुम किस चीज किस event पर अपना confidence decide करते हो उसको optimize करो किसी और के हाथ में मत थमा के दो अपनी किसमत की चाबी ये second चीज मैं नहीं लिखे confidence trigger जो आपने बता है आप देखते हैं मैं कोई बात बोलता हूँ वाँ वाही ठोकते हैं आप कहां से नहीं आएगा confidence हमारी problem तो over confidence है मैं तो content creators को देखता हूँ जिनको लगता है कि वो भगवान बन गए उनकी problem दूसरे level पे काम कर रही है आप समझेरें उनको तो लगता है कि हमें बना दो अगला प्राइम मिनिस्टर और हमें ही मतलब हमी देश समाल लेंगे और हमें ही पता है कि सब सही गलत क्या है politically भी और वो भी content creators की problem दूसरे level पे operate करते है under confidence बड़ी कम time problem होती है होती है ऐसी बात नहीं है content creators you'd be very surprised top of the game but very very what do you say under confident but मेरा मेरा बच्पन से from a very young age मैं on stage events में participate कर रहा हूं मैं classrooms में सवाल पूछ रहा हूं और प्लसर पता है क्या है जैसे लोगों से ना बातचीत में भी पता लग जाता है क्योंकि ये काम कभी ना कभी तो मैं YouTube से पहले भी करी रहा था ना लोगों से बात करने का और लोग बोलते हैं वह यार क्या बात बोली तुने वो feedback वो feedback से बन जाता है मैंने जब एक time मेरे को याद है मैं बहुत under confident होता था था बहुत insecure होता था school खतम करने के आस पास तक मेरे को एक बार मेरी accounts की teacher ने school में 11th class में आप सोनो सर confidence कैसे बरवाद होता है बच्चे का तो मतलब मैं भी नलायक शैतान था ठीक है मैं भी हरकते कर रहा था class में उसने मेरे को dead in the eye देखा कहती तुम्हें zoom में बंद करने की तुकि I was not attractive enough तो मतलब आदमी school खतम करते करते तो मेरा confidence बिल्कुल crushed था I was totally destroyed but then I did something which is I worked on my health I became lean I became stronger I could control how I ate and what I ate and that changed my confidence का game then I started going out in public again इस time लोगो जब मेरे को याद है जब मेरे को याद है जब में बारवी के farewell मे स्कूल पहुंचा तो मेरे को स्कूल में घुषने नहीं दिया क्योंकि वो guard कहता है तो तुम्हारा ID card नहीं है यह मैंने बोला मैं ही हुई है कहरा नहीं तुम तो यह नहीं हो उसको पहचान में नहीं आ रहा था ID card की photo और मेरी photo में से उससे confidence एकदम उल्टा वापिस boost हुआ तो राइट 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 लैक उस ताइम because 11, 12, 10th grade में social level पर confidence rating होती है कि लोग तुमारे बारे में क्या जिंदगी भर kind of essay ही होती है बट उस ताइम बहुत जादा होता है अर्लीस मेरे लिए बहुत जादा था तो वहां से फिर confidence बढ़ना शुरू हुआ उसके बाद CACS के exams भी सर मतलब मैंने अपने आपको कभी ना as a failure देखा नहीं मेरे CACA का final crack नहीं हुआ तो भी वरना CACA इंटर भी एक एक डेड़ बार में दो बार में निकल गई थी CSB एक बार दो बार में हो गई थी बट मैं interested भी किसी और चीज़ में था शुरू से जो मैं आप कर रहा हूँ और उसका feedback मेरे पास हमेशा अच्छा था वो उस game पे मैंने अपना confidence load कर रखा था कि मैं कितने अच्छे से सोच सकता हूँ मैं कितने अच्छे से बात कर सकता हूँ मैं कितने अच्छे से अपना point deliver कर सकता हूँ मैं public speaking कैसी करता हूँ वो मेरा loaded event था और उस पे हमेशा मेरे को return अच्छे आते थे तो और मतलब hopefully sir confidence की जो journey है ना वो ऐसा नहीं होगा कि एक दिन हुआ trigger ऐसे हो गई 10 साल होगा बकाईदा 11, 12, 10 साल तब मेरे को realize हुआ कि confidence की journey में मैं बहुत आगया गया हूँ अब मैं actually बहुत confident हूँ और hopefully you will go through that too maybe in five years, maybe in four years most definitely sooner than I did like bro उस time तो तुम बिल्कुली confident नहीं थे तुम लोगों से शरम आती थी तुम छुपते थे तुम डरके भागते थे तुम पता नहीं था अपना मूँ कैसे खोला जाए तुम stage पे जाने लगते थे तो ये च्छाती का आपने लगती थी तुमारे पै ढीले पड़ जाते थे कोई तुमसे बात करने लगता था तो अब अब वो नहीं है जब मैं पहली बार अमेरिका गया और पहले 6-8 महीने ये बाइद वे सारे इंडियन्स की प्राब्लम है अमेरिका में majority इंडियन्स जो जाते हैं specially जो पढ़ाई में अच्छे होते हैं वो ही जाते हैं generally तो वो लोग किसी से बात नहीं कर पाते हैं इंडियन्स अपना ही गुट बनाके गुमते हैं इंडियन और चाइनीज लोग ये दो लोग हैं जो अमेरिका में अपना गुट बनाके गुमते हैं और तीसरा ग्रूप है अमेरिकन्स का अगर वो तुम कहीं उनको और दुनिया में मिलो तुम अपने आपको अकलमन समझ रहे थे क्योंकि मैंने लोड किस पर कर रखा था अपना confidence अकलमन दी, बात करने पर, फलाने धिमके पर वहां मैंने देखा भाई, यहां तो एक का शेर बैठा है, दो दो का शेर बैठा है, चार, तो वहां फिर confidence डाउन हुआ, छे-अट महीना, फिर वहां पर रहा मैं ऐसे कि मैं लोगों से बात नी कर पाता, था था, ख्लास रूम में कुछ बोलता नहीं था, दो सेमेस्टर तो ऐसी निकल गए कि मैंने कुछ बोला ही नी क्लास में, समझी नहीं आ रहा, ग्रेड कैसे-कैसे आ रहे है, B-C, एक सेमेस्टर में C ग्रेड, समझी नहीं आ रहा मैं क्लास में बात कैसे करूँ, समझू कैसे प्रफेसर से ये कैसे पूछू, इसे कैसे करना है वैसे करना है फिर मैंने बोला हथ तुमारी बहुत हो गया चलो करके आते हैं बार फिर धीमे धीमे खुलने लगा to the point जहां professors मेरे से opinion ले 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 लगे मतलब ऐसे नहीं कि कोई बहुत high regard में कि बाद में वैट के बाद करने हैं हम लोग काफे में करें तुम इस theory के बारे में क्या सोचते हैं मैं कहरो मैं तो confidence एक sense में social validation है एक sense में और हाँ प्लीज ग्रेट सो आप कुछ बोल रहते हैं हाँ एक doubt मेरे मन में यह आ रहा है आपसे बात करते करते हमारी हमारे कोई समय लगबग जो है YouTube पे भी साड़े 500-600 लोग देख क्योंकि दो-तीन चीज़े जो आपने बताई ना बहुत बढ़िया थी एक तो यह कि विन यूर नियर नियर गेम्स दिस वास अमेजिंग क्योंकि actually मैंने देखा है कि जब आपने आस पास की गेम्स जीतने लग जाते तो आपका confidence कहीं भी हो आप एक level up हो ही जाते हो और दू चीज़े जो हमारे control में है उस पर गर हम काम करें तो confidence long lasting होने वाला है तो यह बातों का source क्या है प्रकर सर एक level पर मैं समझता हूँ कि gift है एक level पर मतलब मेरे पास जो introspection का न मतलब थोड़ा trained भी है यह skill introspect कर पाना और फिर अपने खयालों को words में डाल पाना accurately थोड़ी थोड़ी क्या काफी training लगी है बट majority इसलिए है क्योंकि मैं जू जाना इन सब चीजों से मैं मुड के confidence कैसे optimize करता हूँ मैं देख सकता हूँ कि मैंने आसपास वाले लोगों को में जब confidence उपर जाते देखा है तो उन्होंने क्या सही किया है और फिर मैं उन खयालों को words में तो it is not necessarily reading sir मैं आपको मतलब लोग कई बार यह सोचते हैं मेरे YouTube पे और generally जो मेरे को जानते कि कहीं प्र जो theoretical education होती है उसमें बहुत बहुत distance होता है तो एक level पे तो यह मतलब एक level पे gift है कि I can look into myself and then very accurately represent what I think. Right. Okay. और बाकिसर दूसरा सोर्स यह है कि when you read across disciplines, when you read a lot or not just read but when you consume a lot of information, structured information by the way, not on Twitter and Instagram, structured information, not 280 characters and one picture deep, structured information, be that through films, documentaries, be that through books, be that through podcasts, be the long form, proper contextual information. अगर आप बहुत ज़्यादा consume करते होना, eventually your brain starts to form patterns between things and फिर वो चीज़े accumulate होती रहती हैं. वो भी एक reason है. Right. Right. So, one is कि एक natural knack है आपके पास के चीज़ों को समझना, उसे फिर धंक से represent कर बाना और दूसरा आपने बोला कि एक structured content आप काफी consume करते हो, multi-disciplinary content जिसे बोल सकता हूँ, वो आप काफी consume करते हो. एक कोशे मेरे मन में आ रहा है, एक कोशे मेरे माइन में आ रहा है, कि result, for example, CA students का result जो है, लगबग एक महीना हो गया, final के result को आए हुए और intermediate को भी 20 दिन हो गए होंगे, 10-15 दिन हो गए होंगे, अब कहना, कुछ लोगों ने अभी भी शुरू, शुरूआत नहीं करी है, द हमारा confidence और गिरता जाता है, और confidence जो है, वो तूटता जाता है, क्या चीज़ें जो add कर रही है, इस चीज़ की बीच में कि यार कल से करूँगा, फर्सों से करूँगा, इसमें क्या कहना है, सर, मैं ना, एक चीज़ सोचता हूँ, अज़न एक्सपेरिमेंट ओनली, क्योंकि एक ना, टेंडेंसी होती है, मैं आपको एक funny instance बताता हूँ, थोड़ा क्रास होगा, बड़ा real instance है, एक बारी ना, मिरको एक मेरा बड़ा पुराना दोस्त मिला, अभी कुछ महीने पर पुर करते हैं, मैं सर्फ बात ही तो कर रहा हूँ, बात ही कर सकता हूँ, और ये एक expectation होती है सर, लोगों की आप से, और आपकी variety के लोगों से, मैं CA domain की बात कर रहा हूँ specifically, मैं motivation देंगे ये teacher आके, ये कुछ जादू ही बोलेंगे जिससे हमें धाई घंटा लगेगा कि हम actually पहार चड़ जाएंगे, डाई घंटा लगेगा बस, बट मैं उस motivation पर dependent हूँ, मैं उस motivation पर dependent हूँ, तो मैं सही में कई बार सोचता हूँ, अगर एक बार के लिए, और मैं इसका कोई ओनस CA teachers पे नहीं छोड़ता, बट अगर सारे CA teacher बोलते हम नहीं देंगे motivation, जाओ, सारे, कि अब मतलब अकाल आयो है motivation का, इनको मिल नीरा खाने को motivation, तो क्या वो लोग खुद को उठाना सीख जाएंगे, क्योंकि सर ना आपके जादूई कोई शब्द काम करेंगे, ना मेरे जादूई शब्द काम करेंगे आदमी को उसकी कुर्सी से उठाने के लिए, दो-तीन चीज़े क काम करती है, एक होता है possibility of reward, एक होता है fear of punishment, अगर तुम यह समझ गए, कि अगर काम नहीं हुआ, तो कोई ऐसी चीज़, चाहे वो दुनिया की लाते हैं, चाहे वो जमाने का मतलब सबसे lowest possible point है, वो मिल जाएगा, तो तुम काम करना शुरू कर दोगे, एक साथ शुरू कर द जाएगी, मतलब मैं यह कर सकता हूँ, मैं वो कर सकता हूँ, फिर यह है, फिर वो है, फिर तुम automatically काम करना शुरू कर दोगे, तीसरी चीज़ होती है किसी का example, जान अब्रायम की body देखके सबको जान अब्रायम जैसी body चाहे होती है न, यह वो वाला case है, जहां मैंने एक फ Confidence, क्या वो ऐसे activities करता है, या क्या, वैसे steps लेना शुरू कर देता है, knowingly और unknowingly, कि उसका confidence जीरो से फिर minus में जाना शुरू हो जाता है Sir, देखो, अगर वो, अगर, हाँ, बिलकुल, absolutely, अगर अपने आपको आप ये self-talk में put कर रहे हो न, कि मैं बेवकूफ हूँ, मैं घदा हूँ, मैं किसी लायक नहीं हूँ, मैं कहीं नहीं जाओंगा जिंदगी में, मेरी जिंदगी यहीं खतम हो जाएगी, मैं वैसे भी ला परक नहीं है, मैंने कुछ skills पर कोशिश की है, आपने कुछ skills में कोशिश की है, मतलब की, of course, एक natural talent है थोड़ा बहुत, और एक inclination है, कि मतलब प्रकर बोलने की direction में inclined है, नीरत सर सपोज, invest करने की direction में inclined है आजकल, right, एक inclination है, एक talent है, उसके beyond, तो सब कुछ acquired और learnt ही है न, यह beyond तो मैंने महनत करी है न, तो आप अपने आपको, जैसे वो कहते है न, जो खाओगे वो बन जाओगे, जो सुनाओगे न, वैसे पक्का बन जाओगे, वैसे तो पक्का बन जाओगे तुम, जैसे अपनी आपको बाते सुनाओगे, तो जब तुम अंधेरे में, कोने में बैठ के रात को अपने आप से कह रहे हो तुम तो जाले किसी लायक ही नहीं हो, तुम्हें तो हो नहीं था fail, तुम्हें तो हो नहीं था fail हाँ, तो then you will get into a place where your confidence goes minus या फिर तुम अगर अपने आपको कल से उठा के अपने immediate games जीतना शुरू नहीं करते न, suppose अब मैं fail हो गया, अब मैं exercise का routine भी छोड़ दिया मैंने, जो मैंने exams के बाद उठाया था, ठीक है, उसके बाद मैंने अपना जो, और जो मेरे छोटे-मोटे game से सुबा से time पे उठना, etc., वो भी छोड़ दिया, तो जो मैंने थोड़ा बहुत confidence accumulate किया था, उसका negative attack भी लोगा मैं, क्योंकि अब मैं वो नहीं कर रहा, fail होने के बाद, मैंने और अपना ध्यान रखना बंद कर दिया, तो बिलकुल ऐसा हो सकता है, 110% ऐसा हो सकता है, कि तुम, you can go back to worst, हाँ सर, मतलब, कितने extreme cases होते हैं, under confident लोगों के, मैं बता भी नहीं सकता, एक, मैं आपको बताता हूँ, बहुत genuine बात, एक लड़का था, तो उसका मेरे पास call आया था, call के आया था, text आया था, बहुत पहले की बात ही है, almost साल 8 महीने, 9 महीने पुरानी बात होगी, अमेरिका में ही था, जब मैंने start किया था है काम, उसने मेरे को किसी podcast पे देखा, he was like मेरे को आपसे consulting कर नहीं है, मैंने बो लगों की, मैं consulting देता है, किसी को मैं phone call नहीं लेता लोगों की, केर है, नहीं नहीं, मिरे आपसे लेनी है, मैंने बोला, चल ठीक है, वो लड़का सर इतना under confident था कि वो sentence बोलते बोलते बस है न मतलब वो बात ही ambiguity में करता था vague words use करता था sentence कभी खतम ही नहीं होते थे उसके तोना वो तो ऐसा ही है ना अब तोना वो तो ऐसा ही है ना मैं समझ के आया किसी को the point is he was so under confident he wasn't even sure कि मैं बोलू कैसे अपने मन की बात जब वो actually मतलब और अगर मैं उसको धका मरते था ना तोना क्या और वैसा क्या तो उसके पास words नहीं होते थे क्योंकि वो अपने आपको सोचना भी allow नहीं करता था वो चीजे इतना कम confidence था कि उसकी भाषा में दिख रहा था कि वो किसी चीज़ को इसको एक और तरीके से समझते हैं अगर मेरे में बहुत confidence है मैं institute पर उखाके बोल सकता हूँ यह सही है गलत है एक example ले रहा हूँ not that I would do that है ना कि जितना जादा confidence उतना मैं बिना डरे उंगली उठाके इसको यह और वो को वो बोल सकता हूँ अब अगर मैं phone को phone बिना बोल पाऊँ तो वो मेरा lack of confidence है ना कि लोग बोलेंगे पागल है यह तो TV है और मैं तब भी अपना ground hold नहीं कर पाऊँगा कि TV नहीं phone है उस level का under confidence था और उसके साथ मैंने एक ही routine run किया था मैंने बोला हम list बनाएंगे एक excel sheet बनाएंगे simple यह तुमारे दिन के task होंगे ठीक है उठना है उठके cold shower लेना है चाहिए कितनी सर्दी हो रही हो दोस्त नहाना है तो ठंडे पानी से और ऐसा भी नहीं कि सिर्फ ठंडा थोड़ा सा पून्ठ ठंडे पानी से एक्स्पेरिमेंट रन किया है मैंने दो साल अमेरिका की सर्दी में बिलकुल ठंडे पानी से नाता था और फिर निकर बैन के बाहर घूमने चले जाता रहा बरफ में कि क्योंकि बॉड़ी बोलती है No, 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 no and then you have to push yourself उसके अपने advantages है और उसके physiological advantages है health-wise, overall but anyway फिर उसके साथ था meditate फिर उसके साथ था workout और एक-दो चीज़े और थी मेरे कोई याद नी हमने उसका routine fix किया हमने बोला यह चीज़े तुम करो और हमने कम से कम चार या पांच कॉल ली एक महीने में, दो महीने में फिर हमारी बहुत वक्त बात नहीं हुई फिर एक दिन उसका फिर से फोन आए, मैंने उठा लिया, हम बात करने लगे और वो पूरे-पूरे सेंटेंस में बात करें, भाई आप कैसे हो मैं बढ़िया हूँ, मैंने ये किया, मैंने वो किया, words के साथ मैंने बुलाया, कमाल है, क्या हो गया, रंग बदल गए तेरे चक्का चल पड़ा, गाड़ी चल पड़ी, काम खतम बंदे का confidence measurably अलग, उसको वो इतना under confident था कि वो जब दुकान में कुछ खरीदने जाता था ना, और अगर दुकांदर ने बोल दिया कि इसके इतने पैसे हैं, वो भाग के आजाता रहा, समान खरीद के नहीं आता रहा, क्योंकि उसको पता नहीं था, वो जवाब भी कैसे दे, इस level का under confidence, तो पहले तो, there is a literal hell that exists, with lack of confidence, to the point where you cannot even communicate with your environment, so don't drive yourself there with negative talk, and not taking care of yourself, and the second thing is, when it changes, your life changes, वो आज भी thank you, बोलता है, वो मेरी live stream पे आएगा, कुछ नहीं होगा, यूँ पैसे देके चला जाएगा, सूपर चैट देके, और मैं उसे बोलता हूँ, क्यों देता है, तू मिरे को पैसे, बैसे मेरी बाहत होती है, कह रहे है, सर आप, आपके लिए तो कुछ भी, और मैंने उसे कुछ नहीं करा, मैंने सिर्फ उसको routine दिया, life में, आपने जो पहले बताया है, कि आपने उसे आजपास वाली games जीतना सिखा दिया, और उन games को जीतके, उसका confidence जो है, वो दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-डेवलेप होता गया, ग्रेट प्रकर एक कोशन आ रहा है मेरे पास एक बहुत देर से एक स्टुडेंट है वो कोशन पूछ रहे हैं मैं आपसे पूछ था हूँ confidence building start कहा से करें जब 3-4 साल से लगा था बिलकुल पूर confidence रहा है I think इसका जवाब हमने अभी अभी जो आपने पूरी स्टोरी बताई अपने अपने student बोलेजिया है आपके जो भी थे वो client बोलेजिया तो उसके हिसाब से I think आपने सारा का सारे चीज़ बताई दी कि start with your near games और अपना एक routine बनाके जियो उसमें आपको जो है काफी सारी चीज़े मिल जाएंगी जिसे आपना confidence जो है वो सुदार सकते है अच्छा अब प्रकर मुझे बाहत हुआ हो कि हमने काफी सारी बाचीत कर ली कि confidence जो है वो कैसे develop करें अब इसके बाद भी हमें हमारे confidence पे एक चीज़ का बड़ रहे हैं getting a point cma it is quite common कि बच्चा fail हुआ और fail होने के बाद उसका सामने वाला क्या बोल रहे है वो उसका confidence तोड़ता है कि मैं शायद पहले भी इस मुद्धे बात करे थी कि मैं शकल नहीं दिखा पारा लोगों को क्योंकि मैं fail हो गया हूँ and वो तो फिर आपके वो negative talk में चल पर जो बैठा है live stream में YouTube पर hang around करता है दूसरों की परवा मत करो दूसरे क्या सोचते हैं तुम you are constructed quite literally in your biology and your psychology to give a shit about what other people think of you. तुमारा mechanism है ना जो यहाँ पर काम करने जो default operation है तुमारे दिमाग का उसमें और लोग included है तुम वो नहीं हटा सकते हैं तो दो तीन चीज़े हैं ए हम लोग हम लोग वहाँ पर वो क्या कहते है binomial लग लग रांज equation लगा के optimization पढ़ते थे और मैं कहते हैं यह क्या हो रहा है मेरे को समझ ही नहीं आ रहा है ठीक है इसमें first equation second equation third equation बट बहुत simple process है देखो जो हमने चलो मैं इसको भी एक experiment के थुरू लेके चलता हूँ बहुत interesting experiment असे ध्यान देना इस बात का हूँ एक psychology का professor होता था आश करके A-S-C-H हमने बात करी है इस बारे में नहीं मेरे कहल से बात नहीं अच्छा आश ने एक experiment बनाया जहां उसने एक blackboard लिया उस पर तीन line draw करी एक line medium एक line बड़ी एक line छोटी ठीक है उसने 10 candidate बुला है और 10 candidate से बुला सबसे छोटी line point करके बता दो सबसे बड़ी line point करके बता दो my bad सबसे बड़ी line point करके बता दो ठीक है सारे candidate जितने थे वहाँ पर 9 candidate 10 में से वो मिले हुए थे experimenter के साथ वो experiment के ही part थे पहले से उन्हें confederates कहते है psychology experiment में confederate थे वो तो confederates ने क्या करा उनको क्या instruction था कि जो सबसे छोटी वाली line है उसकी तरफ उंगली करके बोलना है सबसे बड़ी वाली line है तो 9 लोगों ने line से बोला वो वाली जो तीसरी line है सबसे बड़ी है और जो दसवा इंसान था जो actual जिस पर experiment run हो रहा है जिसका result नापेंगे वो भाई साब वहाँ खड़े हुए उनके चेहरे पर confusion पर confusion चड़े confusion पर confusion चड़े जब उनसे पुछा सबसे बड़ी line कौन सी है सोच उन्हें ने क्या बोला सबसे छोटी वाली क्योंकि बात यह है सर कि यह टीवी है यह फोन है एक level पर मैं डिसाइड करूँगा पर अगर कल को सारे लोग बोलने लगे ना भाई प्रकर तू पागल हो गया यह टीवी है तो मिरे को लगने लगेगा यह टीवी है बोलेंगा देख इस पर तू नेट्लिक्स देख सकता है यूट्यूब देख सकता है कैसे टीवी नहीं है टीवी है भाई फोन और होते है फोन और होते है हम वी आर हमारी प्रोग्रामिंग है man is a social animal हमारी प्रोग्रामिंग है to take into account what other people think we cannot live without that so I will never tell you ignore what other people think I will tell you be smarter about who you give a shit about now what does that mean suppose यहां बैठा है Manish बैठा है और Shubham बैठा है ठीक है प्रकर के प्रवचन चालू होते हैं मार्च 2020 में Manish और Shubham को वो चैनल मिलता है वो कहते है यह बेवकूफ कौन है टक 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 एंटर प्रकर घर बैठा है प्रकर कह रहा है यार यह तो दुनिया की लोग तो मेरे को बेवकूफ कह रहे है मैं कुछ तो गल्ती कर रहा हूँगा मैं कुछ तो गल्ट कुछ तो गडबढ होगा तभी तो वो लोग कह रहे हैं कि उससे बड़ी लाइन है क्या होगा प्रखर के साथ अब तुम्हे प्रखर को ही क्या पता मनीश तो झुभम को क्या पता होगा पहली बात ठीक है दूसरी बात suppose चलो निर जरोड़ा और प्रखर गुपता की नहीं बनती suppose यह प्राइट प्रखर को नहीं बता प्रकर भोला है अपना प्रकर को क्या पता निरा जरोडा मन में सोचता है कि भाई प्रकर अच्छा लड़का नी है निरा जरोडा फोन करता है उसको पता है प्रकर क्या करने वाला है he understands YouTube he's like प्रकर तुम ये मत करो ये तुम्हारे ले बना नी है या तुम बेवकूफी कर रहे हो तुम बंदर लगते वे यार करते वे सब प्रकर बोले यार नीराज सर कह रहे है कोई बात तो ठीक होगी कोई बात तो ठीक होगी इसमें obvious problem क्या है नीरा जरोडा ड़स नाट है प्रकर's best interest at heart right so there are two qualifying criteria only one only take उस इंसान का opinion जिसको पता है कि दुनिया क्या है especially जिस दुनिया में तुम घुस रहे हो तुम एक डॉक्टर से जाके अपनी CA की advice नहीं लोगे न तो फिर तुमारे पड़ोस के दॉक्टर अंकल क्यो डिसाइड करते हैं तुम लाइफ में कितने जरोड़ा understands what YouTube looks like looks like so I take advice from निर जरोड़ा उनका opinion मैं factor in करता हूँ जब वो मिरको बोलते हैं कि प्रखर इसको ऐसे नहीं वैसे करना चाहिए हाँ सही कह रहे होंगे उनको पता है at least मैं consider करता हूँ right दूसरे level पे you have to see if that person has your best interest at heart if that person does not have your best interest at heart जो कि तुमारे पडोसी generally will not क्योंकि उनके पस वक्त नहीं है तो मैं उनका opinion क्यों पकड़ूँ वो competitor, वो और इंसान उसके पास वक्त नहीं है तुमारे लिए opinion बनाने के लिए तुम हैरान हो जाओगे जानके कितने लोग ऐसे थे जो आज भी message करके कई बर पापा को बोलेंगे हमें तो लगा था प्रकर हाथ से निकल गया हम उसके वो देखते हैं lecture हमें तो बड़ अच्छा लगता है क्या बात करता है वो क्योंकि उनके पास कहां वक्त है या information है या resources है मेरे बारे में एक proper opinion बनाने को वो किसके पास है सारी detail सारा resource मेरे पास मेरे पास मेरे पास है ना मैं अपने बारे में ही सोचता हूँ पूरा दिन तुम भी तो अपने बारे में सोचते हूँ पूरा दिन तुम्हारे पास सारी detail भी है कल मैंने क्या किया था छह साल पहले मैंने क्या किया था, दो साल बाद में क्या करूँगा और एनरजी भी तुमारे पास ही, अपने बारे में इतनी परवा करने की वो पड़ोस वाले अंकल के पास एनरजी नहीं है यार उनको अपनी वो चलानी है डॉक्टर की दुकान, रात को पंदरा मिनिट लगे, अरे वो लड़का तो रात भर शोर करता है यूट्यूब करते हुए, बिगड़ा हुआ ही होगा, जाए सिप-सिप कर रहे हैं उनको क्या पता, बट क्योंकि तुम प्रोग्रामड हो, दूसरों के उपिनियन से काम करने के लिए अब उसी एक्जामपल पर जाओ, मैंने आश वाले एक्जामपल के बारे में बताया था अगर तुम्हें पता लग गया कि ये नौलोग मिले हुए हैं, एक्सपेरिमेंटर के साथ तुम फट से बोल दोगे, नई जी, वो बड़ी वाली लाईनी बड़ी वाली है अब तुम अगर एक बार समझ गया है कि सामने वाले के पास वक्त नहीं है तुम्हारे लिए देना है, बागी सब जाए तेल लगाने, उनको नहीं पता है कुछ भी क्या बात है, that's great, I think अब एक दो हम लोग जो है हमारे साथ में स्टूडेंट्स हैं, हम उनको मौका देते हैं बूलने का और डिरेक्टली आपस प्रकर कोशन पूछेंगे सबसे बहले मनीश के पास चलते हैं, मनीश मैं अन्म्यूट कर रहा हूं आपको, हान जी मनीश हेलो सर, हेलो प्रकर बाई, नमस्ते, जैसे अभी आपने बताया था न कि 11th क्लास में आपके साथ हुआ था, अकाउंट्स की टीचर ने उसके बाद फिर मैंने ये CMAI, लेकिन मैं सही बत बताऊं, CPT से final तक आते आते हैं अब थकान सच में लगती है, और मतलब confidence नहीं आता इस समय, हालागी ऐसे कुछ बुरा चीज नहीं हुए मेरे साथ, मैं वो एक energy दुवारे regain कैसे कुछ, मेरा question यह, तेरी life का अभी, तू म मेरे पास इसका answer नहीं है, मैं जूट नहीं बोलू हूँ, मैं समझ रहा हूँ, मैं भी थोड़ा tough question पूछ रहा हूँ, बड़ तू मतलब कभी तूने सोचा है, तरी life 15 साल बाद कैसी दिखती है, 15 साल बाद मेरे पास, मुझे ऐसा लगते है कि आज से बड़ा घर, जितना भ तो तू basically सोच तक कितनी दूर किया है, जब तक कि CA खतम हो जाती है, क्योंकि जैसी मैंने बोला, 15 साल बड़ा घर और satisfaction, vague description, very very vague, है न, open ended, कुछ पता नहीं, मैंने सोचा नहीं है उस बारे में, क्योंकि problem यह है, मैंने अपना end goal बना लिया, CA खतम करना, क्योंकि हमें सिखाए जाता न, eye of the tiger, bro, focus करो, बच्चों, focus करो, pass करना है, pass करना है, यह मृत, यह तुम्हारा mृत्य पॉइंट हो गया, या तो यह pass होगा, तो ठीक है, नहीं होगा, उसके आगे की दुनिया के बारे में सोचा है है, उसके आगे की दुनिया के बारे में सो have not looked at life beyond it, so you cannot be excited for anything. कैसे excited होगा? तेरी life हर 6 महीने में, तेरे साब से 6 महीने में life खतम है. और वो 6 महीने जब भी निकलते हैं, तू fail ही होता है. तूने उसके आगे की दुनिया consider करी नहीं. You've never asked yourself the question, what excites me? क्या चीज है मेरे अंदर जो वो बिजली दोड़ती है, जिस चीज से. और हो सकता है, तू बोले वो है, C.A. खतम करना, बट वो खतम नहीं हो रही. तो फिर जब तू अपने आप से कहता है, चलो बिजली दोड़ाओ, तो तेरा मन कहता है, किस लिए? C.A. भी खतम नहीं हो रही. अगर तुमने मन बना ही लिया है, C.A. करनी है, फाइनल में हो, दो अटेम्ट दे चुके हो, इतनी संक कॉस्ट है कि अब रिकावर करना ही पड़ेगा, छे साल लग गए है, पात साल लग गए है, मन बना ही लिया है, C.A. करनी है, तो अपने आपको वक्त दो और सोच लो, उसके बाद की दुनिया कैसी देखती है, अब सपोज तु मेरे को बोलता, 15 साल बाद मैं ना करोड़ पत्ती होना चाहिए, प्रकर मेरे घर के बाद बंटली खड़ी होनी चाहिए, और मैंने इधर उदर दुनिया पूरी देख ली नहीं होनी चाहिए, और मेरी ये ये इंवेस्टमेंट होनी चाहिए, ऐसे-ऐसे स्टार्ट अप्स में, और मेरे बच्चे ऐसे-ऐसे होने चाहिए, सपोज, अब excitement आजेगी भाई, क्योंकि अब एक टापू है, आज से 15 साल बाद, जिसको लेके तू excited है, तो तब तक तू तैर जाएगा, ये सवाल अपने आप से पूछो, जरूरी नहीं है कि वो full focused mentality ही best mentality है, in fact कई बार वो उल्टी पड़ जाती है, जैसे कि इस situation में, क्योंकि भाई, अगर तुने मन बना लिया है, C.A. करनी है, तो अभी नहीं तो दो साल बाद नहीं, तो तीन साल बाद हो जाएगी न, फिर तो कहीं नहीं जारी, कहीं नहीं जारी, अब तो तू कर लेगा, C.A. ही करनी है, बाद डिसाइड करता है, नहीं होरी मेर से, तो भी तेरे पास एक और चीज़ा, एक साइट होने के लिए भाई, उसको चेज करने के लिए और तरीके भी हैं, मेरी बात समझ रहा है, आज तो तेरा मन हैनस ये खतम करनी है, तो उसके बाहर सोचने की हिम्मत तो कर ले, वो बहुत जरूरी है, that you have that kind of vision for yourself, that you have something to be excited for, मैं in fact, इस पारे मैं काफी वक्ट से सोच भी रहा हूँ, motivation, motivation से नहीं आती, motivation आती है, जो मुझे लगता है, पीछे मेरा bed आया, और मैं यहाँ टेबल बे बैठ हूँ, motivation सरफ इतना चाहिए, मैं bed से उटके अपने टेबल पर आजो, काम करना शुरू करता हूँ, इससे जाता motivation चाहिए ही नहीं, क्योंकि जब बंदा काम करना शुरू करता है, वहाँ पर उसको motivation के ख्याल नहीं आते है, वहाँ पर वो काम कर रहा है, सरफ इतनी बात का motivation चाहिए, हाँ, और वो motivation, मैं कभी यूटूब पर नहीं आता motivation देने की, नहीं, मतलब वो motivation motivation से नहीं आता है, वो motivation interest से आता है, इस बात को बहुत ध्यान से समझना, मतलब मैं इस बारे में बहुत वक्त से सोच रहा हूँ, कि मतलब मेरे को कभी किसी को, मेरे को याद है जब मैं भी lectures में बैठता था, अजे सर के lectures में बैठा हूँ मैं, फलाना फलाने की lectures में बैठा हूँ मैं, और वहाँ पर वो motivation, 10 मिनिट का break होता है, जब motivation दी जाती है, that never motivated me, मेरे को याद है, अजे जैन सर ने मेरे को क्या किया था, आके बोला था, क्योंकि मैं बहुत शरारती था, उनकी class में भी बहुत शरारत करता था, मेरे पास आये, सबसे आगे बठाया है, मेरे को कहते है, अगर तू exemption लाएगा ना, तेरे को मैं अपना pen दूँगा, और मेरे को पता था, हुन्होंने motivation के लिए बोला है, कि मैं motivate हूँ, मेरे को कोई motivation नहीं है उस बात से, क्योंकि मेरे को नहीं लगता, motivation से motivation आती है, हाँ, reward और punishment का एक काम है, घोड़े को भगाने में, वो कोई मनाई नहीं है, motivation इंटरस्ट से आती है, कि मेरे को इंटरस्ट किस चीज़ में है, तो तू जो the reason why you can pick yourself from your bed, put yourself on your desk and start working already, अभी भी, is because तू set है कि मैं से यह करूँगा, अब जो तू कह रहा है ना, जो बिजली जो चाहिए, जो enthusiasm चाहिए लाइफ के लिए, जो actual quality of life है, जिस लाइफ को तू remember करेगा मरते वे, क्योंकि तू C.A. की struggle remember नहीं करेगा, तू remember करेगा कि ब्रो क्या दिन बिताए थे मैंने, तेरे आस-पास कोई बुज़ूर्ग है? नहीं, अभी नहीं, मतलब वैसे life में कोई जैसे दादा जी, नाना जी ताइप के character है, दादी दादी दादा दोनों है, है ना, उनसे एक बर कभी बात कर, उनसे पूछ आपको क्या याद है, आपको अपनी जिंदगी की बारे में क्या याद है, बड़ी interesting conversation होती है, और अपने दादादी होना तो दिल भी धड़क जाता है भाई, सुनते हुए, बट तू फिर realize करेगा कि bro, there are things you need to be looking forward to in your life, that are not just कौन सा exam और ये और वो, सब चीजों की अपनी एक जगा है, exam की अपनी एक जगा है, उसकी एक importance है, पर जिन्दगी की अपनी एक importance है, वो बिजली जिन्दगी से आईगी, exam की डंडे खाने से नहीं आईगी, अपने आपको घोड़े और घदों की तरह ट्रीट करना बंद करो, बिल्कुल, वो नहीं चलेगा, वहाँ से motivation नहीं आईगी, धक्का मार के गाड़ी पहाड के उपर नहीं चड़ती, समझ रहे हैं? Great, I think एक और candidate काम डावलोट है, Manish, I think काफी insights मिली आपको, और भाई, बस लग जाओ, और जैसी बात प्रकर ने बदाई, follow करो, and believe me, मुझे भी बैट के insights मिल रही है, सब्सक्राइब करने के बाद भी, दस साल और भागना है भी बेटे, ये तो चालू हो रही है race, एंप्रकर ने बूला भी था कि असली race जो सीए के बाद शुरू हो थी है, चलिए अब एक बार चलते हैं, आयूशी के पास, आयूशी आपको मैं unmute कर रहा हूँ, अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, तो आप पूछ सकते हैं, हाँजी आयूशी, अगुद इवनिंग सर, बरी गुद इवनिंग, हाँजी हाँजी आवाज आ रही है, आयूशी आप कुछ बोलना चाहते हैं, लेकिन अपने आपके कंट्रोल कैसे करें, मतलब हमको पढ़ना है, हम पढ़ने बैट भी है, लेकिन पढ़ते पढ़ते थोड़ने नींद आ गया, या फिर सोचे कुछ कर लेते, फिर कुछ करने जाते तो बाबाब आई नहीं पाते हैं, तो अपने आपको ऐसे कैसा रिस्ट्रिक्शन लगा कि अभी नहीं करना है, अपने आपको इसे कांट्रोल कैसे करें, बस वो संग्यार है, कोई जादी तरीका नहीं है, आयुशी, सोच के देखो, कोई जादी तरीका नहीं हो सकता, यह जो तुम बात पकड़ रही हो न, इस बारे में तो बुद्ध काई लेक्चर दे गए, अपनी जिंदगी निकाल गए 40-50 साल की, अगर तुम, if you look into religion also, किसी भी टाइप के religion उठा लो, किसी भी टाइप के भगवान उठा लो, महात्मा उठा लो, चाहे तुम महात्मा गांधी को यह क्यों न उठा लो, वो भी यही बात करके गए, self-discipline की, control की, abstinence की, अपने आपको रोको, मना करो, ठीक है, कहते ना जैसे कि, जैसे religion में alcohol, वे alcohol मत consume करो, वो क्या है, एक form of self-control है, मात्मा गांधी क्या कहे तिरे, सादा जीवन उच्च विचार, सादा जीवन क्या, एक form of self-control है, कि मैं अपने आपको बोलू, X और मैं X कर दू, चाहे वो कुछ भी X हो, और ये cultivated है, ये actual वो skill है, जिस पर मेहनत करनी है, जिन्दगी भर कमाने के लिए, ये वो चीज़ नहीं है, जो किसी भी जादूई तरीके से, एक साथ change हो सकती है, इस skill को कमाने की cost क्या है, पता है, दर्द, इस skill को कमाने की cost है, दर्द, कई वज़ाएं हो सकती है, why you get distracted, कई वज़ाएं हो सकती है, कि तुम पढ़ने बैठती हो, और तुम्हारा मन यहाँ वा जाता है, कई वज़ाएं, बहुत वज़ाएं हो सकती है, बट अगर तुम्हें अपनी game जीतनी है न, तो जितनी बार तुम्हारा मन बोले उठ जा, उतनी बार उसको बोलने नहीं, and धीमे धीमे करके, ये skill बननी शुरू हो जाती है, ये muscle बनना शुरू हो जाता है, ये strength बननी शुरू हो जाती है, हाँ बोला हाँ, ना बोला ना खुद को, and then stick to it, and then हाँ धीमे धीमे करके, वो stickability भी आ जाती है, it becomes easier to say no जैसे कि when you initially start अगर आप कभी अच्छे clean food जैसे मानलो आपने आपको dieting कहते हैं जिसको आप dieting करनी शुरू करो पहले 2-4 दिन बहुत मुश्किल होती है तीसरे चौथे पांचवे दिन असान हो जाती है, साथवे आठवे नौवे दिन और असान हो जाती है slowly, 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 slowly it becomes easier मैं आपको एक और extreme example देता हूँ fasting का, when you don't eat food for a few days, it's a great exercise in self-control हमारे अवरत रखवाते हैं न कोई मंगलवार का रखता है, कोई शनिवार का रखता है कोई करवा चौत का रखता है, वो एक exercise है self-control में, अगर आप ध्यान से देखो, मेरे सामने खाना पड़ा है, और खाना एनी बहतरीन खाना पड़ा है, ना आज नहीं खाऊँगा आज नहीं खाऊँगा, और मन कर रहा है खालूँ, पर ना आज नहीं खाऊँगा, धीमे धीमे करके ये muscle build हो रहा है, धीमे ऐसे लोग प्रिदूस करें, हाँ बोलो, प्रीज, कभी मतलब सोचते कि हम पाँ बज़ उटेंगे, उट भी जाते हैं, पाँ से चहे पढ़ते हैं, फिर सोचते थोड़ा देर सो जाता है, और फिर जब सोते हैं, तो एक घंटा बाद उटते हैं, साथ बज़े, तो फिर दूस क्रिएट करो, मैं आपको overall pattern बता रहा हूँ, consistency क्रिएट करो, routine क्रिएट करो, simple solution है इसका, पांच बज़े उटना है, पांच से साथ पढ़ना है, एक घंटा सोना है, और अपने आपको सांस लेने दो, मतलब मैं, देखो, CA की requirement, CA exams की requirement, real life में किसी भी और चीज़ को करने की requirement स से बहुत और है, तो मैं थोड़े लेवल पे तो अपने आपको unnecessarily पेलना पड़ता है, very honestly, like you have to put yourself through a lot of intense stuff, trying to do CA, life is really, it works a little differently, the point is, तुम अपने आप से उमीद नहीं कर सकते कि तुम 18 घंटे हल चलाओ, especially जब तुम्हें हल नहीं चलाना, अब तुम्हें अगर 8 घंटे दिन म पढ़ाई करनी है, suppose, और 5 बजे उठने में तकलीफ हो रही है, तो 7 बजे उठ जाओ, 8 घंटे पढ़ना है न, पूरे दिन में 8 घंटे की पढ़ाई निकाल लेंगे, but the only way कि तुम रोज 8 घंटे की पढ़ाई निकालोगे, या 10 घंटे की, जितने भी घंटे की है, is if you wake up at the same time and sleep at the same time and if you do same thing every day at the same time, the best way to lose weight is to eat the same thing every day, consistency, कि वो second nature बन जाए आपका, 5 बजे उठते किताबे खुल जाएंगी, तो उसके लिए आपको routine build करना होगा और उस routine को आप break नहीं कर सकते, फिर आपको वहीं वो आपका practice ground है, कल सुबा 5 बजे उठना है, 5 बजे उठना है, 5 बजे उठना है, 5 बजे उठका है, 7 बजे पढ़ाई करनी, 7 बजे पढ़ाई करनी, 7 बजे पढ़ाई, अब मैंने यह bottom line है जो प्रकर ने बोल दिया आप अगर सोच रहे हो कि कल कोई आके वही जादू की छड़ी घुमा दे या कुछ कर दे believe me guys यह possible ही नहीं है और दो बाते जरूर नोट करना जो प्रकर ने बोली कि यह top 1% में पहुचा देता है यह skill आपको अगर आपने x बोला और x कर दिया तो यह आपको top 1% पर पहुचा देगा और यह बहुत कम लोगों के पास यह skill है degree matter करती किसी के पास हो सकता है बिलकुल ही नहीं किसी के पास 10%, 20%, 30% और जो 100% पे skill पे 100% के हास पास है I think they are ruling the world, right? 100% sir, 110% मतलब I cannot, मैंने, I have met some extremely successful people और sir मतलब देखो ऐसा है, आप Jack Maa के पास जाओ, आप Elon Musk के पास जाओ, आप Jeff Bezos के पास जाओ, ठीक है? आप उनसे बोलो भाई, जिन्दगी जीने के क्या तरीके है आप उसके बाद एक छुटवाई है, फाल तू YouTube Creator प्रकर के पास आओ, और बोलो जिन्दगी जीने के क्या तरीके है उसके बाद आप चाय की टपरी पे बगल वाली बैठे वे एक जो चाय बना रहा है ना आदमी, उससे जाके पूछो भाई, जिन्दगी जीने क्या तरीके है ज़्यादा फरक नहीं होगा अड़्वाईस में जब मोजज ने पहली बार, जो यह आपका जुविश फेथ, दस कमांडमेंट लिखी थी, दस बस, दस याद कर लो, उसके उपर पर रिलेजन कुछ था भी नहीं उस टाइम पर, हैं, तो ज़्यादा, ज़्यादा कुछ नहीं है जिन्दगी जीने में, जिन्दगी करने में महनत लगती है, तो जो आपने आप प्रॉब्लम आइडेंटिफाय करिए न, आयूशी बिल्कुल सॉलिड प्रॉब्लम आइडे जाओगे, अगर आपको लगता है, CA की डिग्री, सेल्फ कंट्रोल से ज़्यादा वैल्यूबल है, तो वो नहीं है, मैं ये बात आपको लिखके दे रहा हूँ, आप कंपाउंड इंट्रेस्ट पचास साल का लगा के देखो उस बात पर, अगर रूटीन बनाया, तो फर्स टाइम रूटीन बनाया, उसके जितना बनाया वो हो नहीं पाया, आपको पता है क्यों नहीं हो पाया, क्योंकि क्या है, मैंने अपने आपको बोला, X करो, अब मैं X कर नहीं पाई, तो अब मैं क्या करूँ, खुद को जाने दूँ, नहीं मैं धंडा मारूंगी खुद को पनिश्मेंट दूंगी क्योंकि क्यों पापा मम्मी ये करते थे स्कूल में मैम ये करती थी सर ये करते थे स्कूल में पनिश्मेंट होती है यार अगर तुम काम पूरा ना करो क्यों क्यों तो क्या होती है वो पनिश्मेंट नेगिटिव सेल्फ टॉक होती है वो पनिश्मेंट वो पनिश्मेंट नेगिटिव सेल्फ टॉक होती है तुम ऐसे हो तुम फलाना हो तुम लूजर हो तुम गुड इनफ नहीं हो तुम फेलियर हो तुम ये हो तुम वो हो खुद को बुरा फील कराएंगे ताकि खुद को बुरा फील कराएं पनिश्मेंट दे दी खुद को तो उससे अच्छा फील होगा कि मैंने खुद को पनिश्मेंट दे दी ना कितनी complicated बात है कि मैं अपना दिमाग ही मिरको कह रहा है पहले खुद को मार, मार के अच्छा लगेगा तेरी गलती है मार खुद को जरूरी नहीं है माफ कर दो खुद को तुम्हें पता है क्यों नहीं हो पाया 18 बज़े हो सकती है इवन ओन माइ बेस्टे और नीरत सर्स बेस्टे 100% things don't get done इवन जेफ बीजोस बेस्टे 100% things don't get done बट वी अपने तरफ से भी 100% नहीं दिये फिर बात और है देखो अब आज राद गई अब तो शाम हो गई अब 100% नहीं दिये कल देंगे कल भी नहीं दे पाए परसो देंगे as long as try करते रहोगे 40 का 50, 50 का 60, 60 का 70 हो जाएगा और जहां 70 का 80 होगे double होगी तुमारा output उसी दिन और उसके बाद आगे जिंदगी में एक बात एक बात दूसरा तुम लगे होई हो daily instead of कि आरे हम तो 40 ही करते हैं इससे बढ़िया करे ही न तो भी अपने आपको punish करना solution नहीं है तुमारी punishment ही यह कि कल 50 करना है इसको ऐसे देखो your punishment for not doing work today is that you have to do it tomorrow तुमने अगर आज वो chapter नहीं पढ़ा cost का या फाइन FM का तो कल पढ़ना पढ़ेगा न वो है तुमारी punishment वो निभाव वो करो राइट great insights प्रकर बहुत मतलब यार मैं भी मैं तो हमेशे आपको बोलता हूँ आपकी बातों से मैं बहुत ज़्यादा influence होता हूँ और I think अगे एक जबरदस्त प्रवच्चन ही हुआ है भाई यह सत्संग नहीं है प्रवच्चन ही हुआ है और I think बहुत मतलब सबसे खास बात क्या है कि कोई हवा हवाई में हम लोग बाते नहीं कर रहे हैं कि तू चीर देगा तू फाड देगा तू दिखा देगा तू आज बिल्डिंग से तू कूदेगा और देख नीचे जाके कुछ भी नहीं होगा होगा चोट लगेगे पैरवेर तूट जाएंगे पैरवेर तूट जाएंगे I think guys यही है मतलब मैं बोलो न यही है कुछ गिनी चुनी बाते हैं अगर उन गिनी चुनी बातों पे आप अपना पूरा कंट्रोल बना लो तो आप गिने चुने लोगों में आ जाओगे इट्स वेरी सिंबल राइट प्रकर मैं मजाग भी नहीं कर रहा सर मतलब तो फॉर्मिला तो सक्सेस इस वर्य इजी रियली लाइक मैंने उसको टू स्टेप प्रॉसेस में ब्रेक्डाउन कर सकते हो बी गुड़ अट वाट यू दू पीपल बस पीपल विल ब्रिंग ऑपर्चुनिटी एक बाद दुवारा रिपीट कर दो पर करिये जो आपने टू स्टेप प्रॉसेस है मेरे चैनल पर विडियो है इस पर पूरा मैं इसको पापा के प्रवचन में टाइटल है क्योंकि सर मेरी तो अडवाइस कॉंपलिकेटेट होती है इताजी के अडवाइस दो तीन संटेंस मैक्सिमम उनकी अडवाइस है कि जो करते हो उसमें बेस्ट रहो और उसके बाद लोगों के हाथ मिलाते रहो लोग अपने अप लेके आएंगे काम उस काम से दो काम बनेंगे दो से चार बनेंगे I think that's it for today बहुत बहुत मज़ा आया और स्टूडेंट्स ने भी काफी इंजॉई किया होगा आपको जाना है बिल्कुल ने बिल्कुल ने बिल्कुल ने एक शुबहम लड़का है वो काफी देर से शुबहम और गुरसाहिब बैठे है अगर शॉट में उनके क्वेशन आंसर कर दूना मेरे को अटलीस लगेगा मैंने मेहनत कर दिया गुरसाहिब को बता निए शुबहम का शॉट में आंसर नहीं बाएग बट फिर भी अच्छुबहम को मौका में लेगा अले गुरसाहिब के मास्चलते है अगर साहिब जी मैंने आपको अन्म्यूट कर दिया है अभी आपने मतलब प्रक्रवजा ने बोला कि मतलब लोगों के हाथ मिलाते रहा हूँ मतलब इनकी लाइफ ऐसे जारी कुछ हद तक अपने आपको ऐसा नहीं देख रहा हूँ तो इस मींस कि I am good at this लेकर जरूर ही नहीं कि मैं इसमें इंट्रस्टेट भी हूँ मैं समझा नहीं कि there is something we are good at and there is something we are interested in sometimes they don't over laugh well bro देख एक तो ना interest जो यह passion और यह interest वाले चोचले होते हैं यह independently हवा में नहीं होते हैं कि मैं अपने अंदर जहांके दिखा ओ मेरे को photography में passion है मेरे अंदर कहीं coat दबा हुआ है मेरे अंदर कोई secret है जो निकल आया एक दिन डकारा मैं तो मुझे निकला photography ऐसा नहीं होता bro ठीक है इसको ना reveal truth कहते है philosophy में कि एक साथ जो छुपा हुआ है reveal हो गया और दूसरा होता है constructed truth जो मेरे को खुद अपने हाथों से बनाना पड़ा और passion generally constructed truth होता है reveal truth नहीं होता तुमारे अंदर छुपा नहीं हुआ है वो दबा हुआ है तुम नहीं दबा रखा है और मेरे ना मेरे पापा नहीं मेरे को एक बार बहुत पहले का था मैं कहते नहीं मेरे को math में interest नहीं है कहते अगले exam में पढ़ो number लेकिया और देखो कैसे interest नहीं develop होता generally you like what you are good at because you want to feel good about yourself that is the underlying motivation मेरे को अपने बारे में अच्छा फील करना है तो I like what I am good at यह वाली बात होती है बट तो भी कभी-कभी अलग होते है और इसमें एक तीसरा element होता है बड़ा practical reality जिसको बड़े लोग सुना के हर चीज को बिस्तर नहीं जाड़ देते है practical reality भी कुछ चीज होती है बटा अब यह तीनों चीज़े मैनेज हो सती है बढ़ी what I am truly interested in is studying, trust me I would love to be a student for the next five years what I am truly interested what I am good at is kind of teaching which is what I am doing sort of right now and practical reality is he's got to make money to live man he's got to have like लोगों का respect and you know society में place and all that जो भी जिबरिश लोग use करते है अब तुम्हारे सामने यह तीनों problem solved है मैं काम ऐसा करता हूँ जिसके लिए मेरे को पढ़ना है सारा time मैं करता वो हूँ जिसमें मैं बहुत अच्छा हूँ उससे मैं पैसे कमाता हूँ ताकि मैं क्या कर सकूँ पढ़ाई फिर से तो यह तुमने तीन element table पर रखे एक optimization problem बठाई उसको कैसे set करना है and I don't think you are good at studying bro I don't think that's a real skill good at studying I don't think that is a you are good at getting your things done whatever they might be probably अभी तक तुमने सिर्फ अपने आपको explore academically किया है studies is not a real thing bro जो India में studies है न वो एक real कोई concept नहीं है वो एक तोड़ा मरोडा हुआ exam oriented filtering process है जो system को serve करता है वो कोई real life skill नहीं है वो वो कोई real चीज नहीं है वो एक game है, वो monopoly है वो कोई real तो you are not good at studying you are good at getting your things done जो भी है वो अब पता नहीं वो academically, non academically कहां का transfer हो सकता है बड़ अगर तुम खुद को बोलते हो मेरे को ये करना है तुम वो करते हो, ये एक बड़ी rare skill है at least वो महनत करते हो एक तो वो definition broaden करो अपनी what I am good at वाली उसके बाद और चीज़े include कर पाऊगे उसके बाद life यही है ब्रो तीन-चार element जो तुमारी life में float कर रहे है उनको जोड के कैसे final masterpiece बनाना है और वो तुम बना लोगे हमज़े हो राइट मैं हांजी गुरसाइब ड़न येस सर ग्रेट मैं शुबम को बोले हांजी मैं शुबम को एक बार unmute कर देता हूँ शुबम चोटाई सा क्वाल रखना है और चोटाई जवाब दुमार पहले बाद में मिल चुकी है हाँ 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 गुद इमिंग ब्या गुद इमिंग सर में को बस यह बुचना था कि मतलब जिस चीज में हमने एनलाइज कर लिया कि हर चीज में थोड़ी जी रिसक और uncertainty को होती है आफ्टर टेकिंग एक रिसक and uncertainty into account जो चीज में safe option है उसे choose करना चाहिए या जिसमें बहुत अच्छे से interest और passion है उसका कोई सीधा answer नहीं है शुबम उसका कोई सीधा answer नहीं है मैं समझ गया तू किस direction में जा रहा है तू मत बता मेरे को तेरा safe और unsafe option क्या है उसका कोई सीधा answer नहीं है दोस्त वो circumstance to circumstance depend करता है तेरी risk appetite कितनी है अब भाई मेरी risk appetite जादा थी क्यों एक तो मैं थोड़ा risky इंसानी हूँ life में दूसरा मेरे घर वाले बैठे है मेरा ध्यान रखने के लिए ठीक है बहुत realistic बात कर रहा हूँ मैं मेरे को पता है ना मैं भूका नहीं मरूँगा अब मेरे को पता है मैं भूका नहीं मरूँगा सीए करो या कुछ और करो वो ये था कि दोस्त अगर तुम ये करने गए और तुम्हें ये करके भी ठीक नहीं लगा ना तुमारे घरवालों का विश्वास उठ जाएगा तुमसे आसपास वाले लोग बोलने लगेंगे नलायक लड़के हो किसी काम के नहीं हो एक भुक मरी मेरी ये थी उस सिचुएशन में वो मेरी भुक थी जनरल पॉइंट इस एक तो रिस्क अपिटाइट एलिमेंट हो गया दूसरा एलिमेंट ये हो गया इम आ इवन शॉर कि मैं दूसरी चीज में इतना इंटरेस्टेट हूँ सफिशिएंट लिविंग कमाने के लिए तुम्हें 1% होना होगा अज़ चार्टेड अकांटेंट तुम 40% मार्क में भी ठीक हो तो दी ओड्स अव यू बिंग सेफ सिक्योर और तुम्हारा पेट भराओ is decent enough as a CA but as an artist it's 1% hell hell lot of a difference bro massive difference right now there is a third practical solution to it even though it's a little heavy on working hard but it gets things done which is what I used back in 2015 even before I left CA which was you have done a CA and then you reach out whatever your dreams are for that right तो वहाँ पे क्या है में practical level पे I am making sure कि मेरा पेट भरा होगा for life even when my parents are not looking after me I can always do my chartered accountancy का काम and then I can go out and explore in many directions my point is none of these options are for final but these are the number of things that exist in front of you and maturity is dealing with the cost of your decisions कोई एक fixed रस्ता नहीं है जो तुमें सही रस्ते में ले जाएगा हो सकता है तुम वो काम करने लगो और बन जाओ 1% हो सकता है तुम वो काम करने लगो इसका आंसर तुम लोगों से ढूड़ना बिलकुल बंद कर दो क्योंकि तुम जितने लोगों से पूछो के सिर्फ उतना और confused होगे इस आंसर को लेके यह आंसर तुम अपने आप decide करोगे यह एक आंसर है जो तुम life में real time action करके time बिता के उसका आंसर मिलेगा जब मैं अमेरिका जा रहा था कोई certainty नहीं थी कि वो solution वो कोई अच्छा option है कि नहीं हर 6 महिने में वो option बहतर बनता गया 6 महिने बाद आता था सब लोग कहते थे वा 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 वो in real time discover किया गया कितना अच्छा investment था मेरे time का पहले से नहीं पता लग सकता तो ये तो तुम्हें खुद ही decide करना पड़ेगा दोस्त और जब तुम खुद decide करोगे ना तो वो कमाई भी तुम्हारी होगी जो भी जो भी होगी जिस भी direction में फिर confidence भी आएगा वहा से कि ये मेरी कमाई है मैंने decide किया था देख रहे हो मैं decide करता हूँ और क्या होता है फिर ये वली बात आती है तो इसके answer दूसरे लोगों से पूछना बंद करती है तो इसके answer दूसरे लोगों से पूछना बंद करती है और as usual भाई पूरी demand आ रही है कि continue this series तो मैं जो चैट प करना चाते हैं तो कोशिश करना प्रकर जब भी समय निकले जब भी आपके पास समय हो आप ऐसे क्यूं कह रहे हो आप तो जब बोलोगे मैं मैं तयार हूँ हमें तो बस सिर्फ वह वाली बात होती है कि किस दिर फ्री है आपको मैं मना करें नहीं सकता तो अगर मैं दुबार कर लेता हूँ थोड़ा बहुत काम उसमे में कर लेता हूँ आगे चलके वी ग्रेट बहुत बढ़ी है प्रकर तो मिलते हैं भाई दुबारा से एक बार मैं स्टूडेंट्स को जली से सी ओफ कर देता हूँ आप से मैं एक बार दुबार से से सेशन के बार एक बार चीत करता मैं hang up कर दूँ? हाँ जी, हाँ जी मैं hang up कर दे दूँ ओके सर थैंक्यू everybody see you soon मेरे चैनल को subscribe कर ले न अगर नहीं किया है तो प्रखर के प्रवच्चन and PG Radio दोनों के बारे में प्रखर तोवा सा एक brief brief दे दो अगर कोई नया audience है तो उनके भाई ये जब मैं अकेला बोलता हूँ तो वो प्रखर के प्रवच्चन होता है जब मैं किसी और से बात करता हूँ और उनकी बात सुनने में इंट्रेस्टेड होता हूँ तो वो PG Radio होता है तो मेरे को personally PG Radio create करना जादा पसंद है क्योंकि मैं अपनी आवाज समसुनके हो चुका हूँ ठीक है बट जेनरली लोगों को प्रखर के प्रवच्चन जादा पसंद आता है क्योंकि जब मैं सोलो इंट्रेक्शन करता हूँ तो मैं थोड़ी पंचिंग करता हूँ हेवी पंचिंग तो तुमने देखी लिया उसका ट्रेलर तो तुम दोनों जाके फॉलो कर सकते हूँ content मेरा long form रहता है 15 second का content देने में मैं interested नहीं हूँ जब तक मैं context ना देपा हूँ उस बात का तो ये content मेरा सारा लंबा चोड़ा अच्छा इसके बाद इनके clip channels भी है जहां छोटे content मिल जाता है तो PKP clips and PG radio clips भी exist करता है जा जाके subscribe करना हूँ कर दो मौप रखना हूँ पड़े तुम मेरे को देखते रहोगे मैं यहीं रहूँगा ठीक है तो everybody great seeing you thank you so much sir I will see you very soon चाव चाव thank you thank you and हवा में मत उड़ो भाई हवा में उड़के कुछ नहीं हो सकता जब तक आप ground level पे काम नहीं कर रहे तो ground level पे working करना बहुत ज़ाँ ज़रूरी है और किसी से कभी भी ने decisions मत मांगो आप किसी से मांग रहे हो तो framework मांगो कि decision को लेने का framework क्या है क्योंकि कर आपको एक फ्रेमवर्क मिल गया तो I think decisions लेना जो है वो बहुत ज़्यादा असान हो जाते हैं और decision अपने अपने आप ही लेने चाहिए हैं आप ही अपने decisions के ले जो है वो responsible रहेंगे चलिए आप से मिलते हैं ऐसे ही किसी और session में अगर आप लोग अभी join करना चाते हो जहां पर zoom meeting हो तो neerajara.com पर जाए हमाँ पर self help and satsang club है that is completely free of cost आप वहाँ पर आके join in कर सकते हो तो जब भी next live session होगा आपको notification आ जाएगी और otherwise उसमें आपको बहुत सारी ऐसी और videos मिल जाएगी जिसमें ground level पर आप अपने उपर working कर पाएंगे right guys thank you bye bye take care God bless you all